जीवन का मूल्य। एक दिन की बात है। पिता ने देखा कि उसका बेटा घर के लॉन में गुमसुम बैठा हुआ है। वह बेटे के पास गया और उससे पूछा, बेटा, क्या बात है? गुमसुम से क्यों बैठे हो? मैं कुछ सोच रहा हूँ पापा। बेटे ने जवाब दिया, मुझे भी तो पता चले कि तुम क्या सोच रहे हो। पिता बोला, मैं ये सोच रहा हूँ पापा कि मेरी जिंदगी की कीमत क्या है। पिता मुस्कुरा उठा और बोला, अच्छा ये बात है। यदि तुम सच में अपनी जिंदगी की कीमत समझना चाहते हो तो जैसा मैं कहता हूँ वैसा करो। बेटा तैयार हो गया। पिता ने उसे एक पत्थर दिया जो दिखने में साधारण सा ही था और कहा, बेटा, इस पत्थर को लेकर बाजार जाओ। वहां किसी स्थान पर ये पत्थर हाथ में लेकर बैठ जाना। कोई इसकी कीमत पूछे तो कहना कुछ नहीं, बस अपनी दो उंगलियां खड़ी कर देना। बेटा बाजार चला गया और एक जगह पर हाथ में पिता का दिया हुआ पत्थर लेकर बैठ गया। उसे वहां बैठे हुए कुछ समय ही गुजरा था कि एक बूढ़ी औरत उसके पास आई और पूछने लगी, बेटा, इस पत्थर की क्या कीमत है? लड़का कुछ बोला नहीं, बस अपने पिता के कहे अनुसार अपनी दो उंगलियां खड़ी कर दी। अच्छा, दो सौ रुपये। ठीक, मैं इस पत्थर को दो सौ रुपये में खरीदने को तैयार हूँ। मुझे ये पत्थर दे दो। बूढ़ी औरत बोली। बूढ़ी औरत की बात सुनकर लड़का हैरान रह गया। उसे अंदाजा ही नहीं था कि एक साधारण से दिखने वाले पत्थर के लिए कोई दो सौ रुपये भी दे सकता है। खैर, उसने वो पत्थर बेचा नहीं और घर आ गया। घर आकर उसने सारी बात अपने पिता को बताई। तब पिता ने उससे कहा, इस बार तुम एक म्यूजियम में जाना। वहां भी कोई तुमसे इस पत्थर की कीमत पूछे तो पहले की तरह दो उंगलियां खड़ी कर देना। लड़का पत्थर लेकर म्यूजियम चला गया। वहां एक आदमी ने उसके हाथ में वो पत्थर देखकर पूछा, इसकी कीमत क्या है? लड़का कुछ नहीं बोला, बस अपनी दो उंगलियां खड़ी कर दी। अच्छा, बीस हजार रुपये। ठीक है, मैं ये तुमसे बीस हजार रुपये में खरीद लूंगा। आदमी बोला। लड़का ये सुनकर हैरान रह रहा। उसे यकीन ही नहीं हो रहा था कि कोई उस पत्थर के बीस हजार रुपये भी दे सकता है। पत्थर बेचने से मना कर वह घर आ गया। वहां अपने पिता को उसके सारी बात बताई। तब पिता ने कहा, अब मैं तुम्हें आखिरी जगह भेजता हूँ। इस पत्थर को लेकर अब तुम किसी कीमती पत्थरों की दुकान पर जाओ और वहां भी कोई तुमसे इसकी कीमत पूछे तो कुछ कहना मत। पहले की तरह बस दो उंगलियां खड़ी कर देना। लड़का तुरंत कीमती पत्थरों की एक दुकान में पहुंचा। उसके हाथ में वह पत्थर देख दुकानदार तुरंत उसके पास आया और बोला, अरे ये पत्थर तुम्हारे पास कैसे?
इसे तो मैं सालों से तलाश रहा हूँ। ये पत्थर तुम मुझे दे दो, बताओ क्या कीमत लोगे इसकी? लड़के ने बिना कुछ कहे अपनी दो उंगलियां खड़ी कर दी। अच्छा, दो लाख रुपए, ठीक है, मैं अभी तुम्हें दो लाख दो सौ रुपये देकर ये पत्थर तुमसे खरीद लेता हूँ। वो आदमी बोला। दो लाख रुपए सुनकर लड़के की आंखें आश्चर्य से फैल गई। ये कीमत तो उसकी सोच से भी बाहर थी। खैर, उसने वो पत्थर नहीं बेचा और घर चला आया। घर पहुंचकर उसने अपने पिता को बताया, पापा, यकीन ही नहीं हो रहा कि कोई इस पत्थर के दो लाख रुपए देने को भी तैयार है। ये कैसा पत्थर है पापा? कोई इसे दो सौ में खरीदना चाहता है तो कोई बीस हजार में, और तो और इसे दो लाख रुपए में भी लोग खरीदने को तैयार हैं। आखिर इसकी कीमत क्या है? पिता बेटे को समझाते हुए बोला, बेटा, तुमने अपनी जिंदगी की कीमत मुझसे पूछी थी ना। इस पत्थर की जगह अपनी जिंदगी को रखो और अंदाजा लगाओ अपनी जिंदगी की कीमत का। इस पत्थर की कीमत अलग अलग स्थान पर अलग अलग थी। वैसा ही जिंदगी के साथ भी है। तुम्हारी जिंदगी की कीमत इस बात पर निर्भर करती है कि तुम खुद को कहाँ पर रखते हो। यदि तुम खुद को दो सौ रुपये वाली जगह पर रखोगे तो तुम्हारी जिंदगी की कीमत दो सौ रुपये की है। यदि तुम खुद को दो लाख रुपए वाली जगह पर रखोगे तो तुम्हारी जिंदगी की कीमत दो लाख रुपए की है। अब ये तुम्हें तय करना है कि तुम खुद को कहाँ रखते हो। सीख, लोग हमारा और जिंदगी का अलग अलग मूल्यांकन करते हैं। जो हमसे प्यार करते हैं, हमें अपना समझते हैं, उनके लिए हम सब कुछ होते हैं। लेकिन जो हमें बस इस्तेमाल करना चाहते हैं, हमारा फायदा उठाना चाहते हैं, उनके लिए हम कुछ भी नहीं होते। वास्तव में जीवन अमूल्य है, इसका महत्व समझें। कहानी अच्छी लगी हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब अवश्य करें। और कहीं भूल हुई हो तो मुझे माफ़ कर कमेंट में अवश्य बताएं। दोस्तों, मैं औरों की तरह कोई कसम नहीं दूंगी, बस मुझे एक दिन में लगभग सौ सब्सक्राइब की आवश्यकता है। कृपया सहयोग कर यश के भागी बने। सधन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, पूरी वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो यदि पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हाँ दोस्तों, सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा, क्योंकि आपके एक सब्सक्राइब एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। एक बार फिर से आपका धन्यवाद। जय हिंद।